हाय फ्रेंड्स, जय जगन्नाथ, नमस्कार, welcome back Roja with family vlog. कैसे सब बताइएगा, I hope कि आप सब अच्छे होंगे, हम सब भी बहुत ही बढ़िया हैं। तो देखिए ये मेरा किचन है, कितना ज़ोर से गंदा, जैसे ऊपर नीचे गंदा हुई है वैसे ही ऊपर। तो देखिए बहुत सारा बर्तन पड़ी है, नीचे से बहुत सारा जो बदबू है एंड यहाँ पर देखिए छिलका वगैरह बहुत सारा गंदी है। तो ये सबको मैं कैसे फट से साफ़ करती हूँ वो आप सबके साथ शेयर करूँगी। मेरा एक्सपीरियंस मैं आप सब आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ, कितनी इजीली करती हूँ, कितना जल्दी करती हूँ एंड कैसे करती हूँ। होप कि ये वीडियो आप सबके लिए यूज़फुल होगी। अगर अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करना है, कि कमेंट्स में सुंदर सुंदर कमेंट्स करना एंड शेयर करने के लिए ना भूले फ्रेंड्स फैमिली सबके साथ, अगर वीडियो ज़रा भी यूज़फुल लगे तो। देखिए यहाँ पर मैं कुछ भीम का लिक्विड दे रही हूँ। पहले नीचे को ऐसे स्कॉच ब्राइट के हेल्प में अच्छे से घिस के साफ़ कर लेती हूँ, जितना भी जो गंदगी होगा वो सब साफ़ हो जाएगा। फिर इसको क्या, ये जो स्लैब के ऊपर जितना सारा जो छिलका वगैरह था ये सबको भी बाहर कर रही हूँ। तो <clears throat> बहुत ही मेहनत लगता है जब हम क्लीनिंग का वीडियो बनाते हैं। होप कि आप सबको समझ में आएगा, जो भी यूट्यूबर देख रहे हैं आप सबको ही समझ में आएगा, जो लोग वीडियो बनाते हैं। जो नहीं बनाते हैं उनको भी आएगा, क्योंकि वो तो खुद का घर में भी काम ही करते हैं। तो ये क्लीनिंग का वीडियो बनाकर, जो क्लीनिंग करने के साथ साथ वीडियो बनाना बहुत ही तकलीफ़ होता है। तो देखिए यहाँ पर मैं अच्छे से घिस के साफ़ करने के बाद जो कपड़ा के हाथ में अच्छे से साफ़ कर रही हूँ। इसको ठीक से साफ़ कर लूँगी। फिर जो बेसिन के नीचे बहुत सारा जो कचरा वगैरह है वो सबको बाहर कर लूँगी। फिर स्लैब के ऊपर अच्छे से साफ़ कर लूँगी। जहाँ की मैं बर्तन वगैरह धो के रखूँगी वहीं, तो इसको भी अच्छे से साफ़ कर लिया। तो अभी बर्तन वगैरह पहले धो लूँगी, फिर घास वगैरह क्लीन करूँगी। बिल्कुल डीप क्लीन करेंगे आज। तो मैं पहले कैमरा को एक जगह पर सेट कर दिया ताकि मुझे वीडियो बनाने के लिए आसान होगा। तो अभी देखिए ये स्लैब के ऊपर ऊपर में एक जो कपड़ा में मैं नीचे पोछा लगा रही थी वही कपड़ा को अच्छे से धो रही हूँ। उसको धो लूँगी तो फिर जो स्लैब के नीचे जहाँ पर बर्तन वगैरह रखूँगी वहाँ भी अच्छे से पोछा लगा लूँगी, क्योंकि बर्तन मेरा बहुत ज़्यादा है, सेल्फ में नहीं रहेगा, इसलिए ये नीचे ही पोछा लगा लेती हूँ। यहाँ पर बर्तन से पानी जो है ना, पानी चुड़वा के रख लूँगी और जब बर्तन अच्छे से सूख जाएगी तब मैं बर्तन को बाहर कर लूँगी। तो देखिए कितना कैसे साफ़ कर रही हूँ। कभी-कभी हमें बैठ के कपड़ा में साफ़ करना बहुत दिक्कत होता है, इसलिए हम सब आजकल तो इजीली बहुत कुछ साफ़ करने के लिए आ ही गए मार्केट में।
तो हम साफ़ करते हैं, लेकिन कभी-कभी बे, जो बैठ के साफ़ करने से, पोछा लगाने से ना हमारा एक्सरसाइज भी हो जाता है हमारा अनजान में। तो देखिए अच्छे से साफ़ करने के बाद स्लैब के नीचे एंड घर को अच्छे से पोछा लगाने के बाद यहाँ पर मैं बर्तन को धो रही हूँ। सारी बर्तन मैं ऐसे करके धो लूँगी, फिर उसको नीचे रख लूँगी। बर्तन धोने का काम जितने भी हम हाउसवाइफ है सबके लिए बहुत ही कष्टकर काम होता है। कोई कोई डिशवॉशर भी यूज़ करते हैं, लेकिन हम मिडिल क्लास फैमिली के लोग ना डिशवॉशर यूज़ नहीं कर सकते हैं, क्योंकि हमारे पास उतना ही अर्थ नहीं है डिशवॉशर की ताकि हम यूज़ कर सकें। एंड हाथ में बर्तन धोना और डिशवॉशर में वो तो भी आसमान ज़मीन तक फ़र्क है। ज़्यादा कुछ नहीं बोलूँगी, हाँ होप कि सबको समझ समझ में आएगा। और देखिए ये बर्तन सारी की सारी मैं अच्छे से धो रही हूँ। ये मेरा दो दिन का बर्तन था, मतलब कि सुबह से शाम तक, रात भर तक इतना सारा बर्तन रह ही जाता है। एंड रात को बर्तन धोने का अभी आजकल मन नहीं होता है, बहुत ज़्यादा टायर्ड फील होता है, शाम हो जाने के बाद सो जाने का मन करता है, इसलिए मेरा बर्तन पड़ ही जाता है। तो ये सारी के सारी मैं देखिए अच्छे से जो डिटर्जेंट लिक्विड में धो रही हूँ, इसको अच्छे से लिक्विड में धोने के बाद जो बेसिन के अंदर उसको भी अच्छे से क्लीन कर लूँगी। सिंपल सा एक विम का लिक्विड एंड जो स्कॉच ब्राइट होता है ना, जो तारों वाला, उसमें हम डीप क्लीन कर सकते हैं बहुत ही इजीली एंड बहुत ही जल्दी कर सकते हैं। उसके लिए सिर्फ मन को सजा, जो हमको कभी-कभी मन नहीं करता है काम करने के लिए, तो मन को लगाम में रखना चाहिए, ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए, क्योंकि ये भी बहुत बड़ा काम है। वह इतना छोटा काम नहीं है कि बर्तन धोना। बहुत ही मुझे तो लगता है मैं जो पर्वत को ना <laughs> उठा रही हूँ बर्तन धोने के समय, इतना ज़्यादा <laughs> तंग आता है एंड गुस्सा आता है ना, मन तो करता है बर्तन सारी की सारी फोड़ दूँ और क्या। <laughs> और देखिए सारी की सारी मैं धो दिया। अभी मेरे बच्चे ने आके आके पूछ रही है, मामा क्या कर रहे हो, मामा ऊपर कैमरा क्यों रखा हूँ, तो उसका यही काम है। तो थोड़ा सा स्पीड फॉरवर्ड, जो फास्ट फॉरवर्ड कर ली हूँ, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, इसीलिए सारी बर्तन अभी मैं ऐसे करके धो रही धो दूँगी, मतलब कि जो लिक्विड में अच्छे से धो दूँगी। फिर उसके बाद नॉर्मल वाटर में अच्छे से धो लूँगी। फिर बर्तन से पानी कैसे मैं छुड़वाती हूँ, कैसे रखती हूँ बर्तन, एंड मेरा बर्तन हमेशा चिक-चिक करता है, जो भी देखते हैं कोई बोलते नहीं है कि ये ओल्ड बर्तन है। आ, मेरा जितना भी बर्तन है घर में सबको अच्छे से साफ और सजा के रखती हूँ। एंड मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होता है। कभी खाना खाना भूल जाती हूँ, लेकिन बर्तन को धोना अच्छे से कभी भी नहीं भूलती हूँ, चाहे जितना काम होता है लेकिन मैं काम करके ही रहती हूँ। तो अभी देखिए बर्तन धोने के बाद मैं जो बेसिन के अंदर अच्छे से धो रही हूँ, बेसन का अंदर सब साफ़ करने के बाद सारी बर्तन डाल दिया मैं बेसन में नॉर्मल वाटर में धोने के लिए। उससे पहले ये स्लैब के ऊपर जो साबुन का छिटका लग गया था तो इसको भी अच्छे से धो दिया। धोने के बाद सारी बर्तन को फिर से धो के रखूँगी। पहले सारी बर्तन यहीं पर धो के रख लूँगी, फिर जो गैस के ऊपर जो दो आ, आ, जो हांडी डिक्ची ये सब है उसको भी धोना है। दो दो बर्तन फिर से रह गया बड़ा बर्तन, तो उसमें चावल पका था रात को एंड सुबह, तो उसको भी धोना है, तो उसको भी निकाल लूँगी। ये सारी बर्तन धोने के अपना अपना जगह पर सेट करने के बाद तो बस आज ही दिन बर्तन धोते धोते हम लोग <laughs> खुद भी बर्तन कभी हो जाएंगे। बर्तन धोते धोते खुद का हालत बर्तन जैसा हो ही जाता है। ये सही या गलत वो भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। मुझे तो फील होता है कभी-कभी ना बहुत ज़्यादा मन नहीं करता बर्तन धोऊँ या फिर रसोई करूँ, कुछ मन नहीं करता, फिर भी करना पड़ता है, क्या करें, मन नहीं होता तो खाना कैसे खाएंगे। बस देखिए सारे बर्तन अभी मैं धो ही लिया। तो ये सब धोने के बाद मैं स्लैब के नीचे जो साफ़ करके रखा था वो भी अच्छे से सूख चुके हैं। वहाँ पर सारी बर्तन को उल्टा के रख लूँगी ताकि इसे जो पानी है ना, पानी छूट जाएगा तो बर्तन हमारा काफ़ी टाइम तक चिक चिक करता है एंड लॉन्ग लास्टिंग भी होता है। देखिए मैं कैसे रख रही हूँ, ऐसे ही रख लूँगी। जब पानी छोड़ जाएगी तब मैं ये बर्तन को जो शेल्फ में सेट कर लूँगी। तो हो गया मेरा बर्तन धोना, बाकी रहा फिर और दो जो बर्तन है, चावल का बर्तन, उसको भी धोनी है। तो होप कि पता चलता है आप सबको कितना तकलीफ़ होता है दो दो बच्चों को संभाल कर इतना सारा बर्तन साफ़ कर कर घर वगैरह साफ़ करना पड़ता है, बहुत तो कुछ काम करता है तो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होता है, फिर भी कर ही लेती हूँ और क्या करूँगी। उसके बाद फिर यूट्यूब के लिए टाइम निकालना पड़ता है, वीडियो एडिट करना पड़ता है एंड उसको अपलोड करना पड़ता है, है ना। तो कभी-कभी कोई क्रिएटर्स आ जाते तो उनको भी व्यूज़ देना पड़ता है, बहुत कुछ काम करना ही पड़ जाता है। तो अभी देखिए बर्तन के बाद सारी जो चावल का बर्तन था उसको डाल दिया, फिर गैस को अच्छे से साफ़ कर रही हूँ। तो गैस को अच्छे से साफ़ करने के बाद मैं क्या करूँगी, मतलब कि हाँ क्या करूँगी सोच रही हूँ। तो देखिए कितना ज़्यादा जल्दी जल्दी मैं साफ़ कर रही हूँ। मैं तो बिल्कुल आज मैं ऐसे नहीं हो गई हूँ, ये बिल्कुल भी मशीन का काम नहीं है, ये है एडिट का काम, मतलब कि फास्ट फॉरवर्ड कर लिया थोड़ा सा। तो हो गया मेरा गैस का भी डीप क्लीन हो गया। तो गैस के बाद गैस का फ्रेम एंड ये जो दोनों बर्तन ये सब धो दिया। तो हो गया मेरा बिल्कुल पूरा किचन का डीप क्लीन, बर्तन भी डीप क्लीन, गैस भी क्लीन एंड किचन का जो फ्लोर सारे के सारे डीपली बिल्कुल क्लीन कर लिया। मुझे लगभग ढाई घंटा लगा, फिर भी चकाचक हो गया। होप कि वीडियो आप सबके लिए यूज़फुल होगा एंड वीडियो अच्छा लगी तो लाइक कमेंट शेयर, चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब। मिलते हैं फिर अगले वीडियो पर, तब तक जय जगन्नाथ।